नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं Uksssc Cracker में। तो उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने जो अपना अपर पीसीएस की आंसर की रिलीज़ करी है, तो काफ़ी प्रश्न उसमें गलत हैं, तो आप किन-किन प्रश्नों में ऑब्जेक्शन कर सकते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सभी प्रूफ के साथ आपको क्वेश्चंस बताएंगे कि किन-किन क्वेश्चंस पे आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, जो एनसीईआरटी का हम रेफरेंस लेंगे और भी जो गाइड्स रहती हैं उस हिसाब से ही आपको बताएंगे। इससे पहले भी हमने वीडियो बनाई थी जिसमें कि बताया था कि कौन-कौन से प्रश्न जो हैं आयोग ने गलत ठहराए हैं, ठीक है, तो उनमें हमने ऑब्जेक्शन कर लिया है। लेकिन अभी हम देखेंगे कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं ऑनलाइन ऑब्जेक्शन पेपर का जो ये फीस डिटेल है, तो इनने total number of objection ten objections करे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अमाउंट आपको 500 अमाउंट मतलब पचास रुपये पर क्वेश्चन के हिसाब से आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है। तो अभी हम आपको जो क्वेश्चंस रह गए थे हमारे, ठीक है, ऑब्जेक्शन करने के लिए रह गए थे, कुछ क्वेश्चंस हमने छः सात एक क्वेश्चन हमने पहली वीडियो में डिस्कस कर लिए, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। कुछ क्वेश्चंस और हैं, ठीक है, तो वो हम डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। तो पहला प्रश्न देख लेते हैं, which of the following plan is called rolling plan. तो आयोग के हिसाब से जो इसका सही आंसर होना चाहिए वो सिक्स्थ प्लान है। तो आप देख सकते हैं इसमें आपको सिक्स्थ प्लान दिखेगा आंसर की में। लेकिन जब हमने अपना एनसीईआरटी में चेक करा ट्वेल्थ क्लास की जो ज्योग्राफी की एनसीईआरटी, तो आप देख सकते हैं चैप्टर आपका इंडियन पीपल्स एंड इकोनॉमी, ठीक है, तो chapter ninth of unit third, तो तीसरी यूनिट में आपको जो है इसका आंसर दिख जाएगा। तो जिसमें लिखा गया है, जो कंक्लूजन निकला है showing that the rolling plan is third plan, तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, तो थर्ड प्लान इसका होना चाहिए, ठीक है। तो फोर्थ प्लान हॉलीडे 1966 से लेकर 1969 तक, which which is also referred as rolling plan, ठीक है। तो इसको हम पूरा डिटेल में देख लेते हैं एनसीईआरटी बुक में। तो आप देख सकते हैं इंडियन पीपल एंड इकोनॉमी में text book geography of twelfth class, ठीक है, तो ट्वेल्थ क्लास की आपको बुक में दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ये देखिए planning and sustainable development India text, ठीक है। तो इसमें आपको यहाँ पे एक टॉपिक मिलेगा जिसमें कि साफ-साफ लिखा है this plan was covered by annual plan which is also term as rolling plan, ठीक है। तो ये जो प्लान था आपका थर्ड प्लान था, सिक्स्थ प्लान नहीं था, ठीक है। तो ये काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था, तो काफ़ी लोगों ने इसमें सोचा था कि मतलब ऑब्जेक्शन करें या नहीं करें, लेकिन लास्ट में जो कंक्लूजन निकला कि इसमें ऑब्जेक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो ये एक पहला क्वेश्चन हो गया। तो सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं कि जिसमें आप लोग जो है ऑब्जेक्शन अपना कर सकते हैं। सो ये जो क्वेश्चन पूछा गया है, H V J natural gas pipeline does not have which of the following gas pipeline station, ये क्वेश्चन ही गलत पूछा है क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा क्वेश्चन जो हैं वो सही हैं, ठीक है। तो इसमें क्या पूछा गया है कि कौन सा जो है गैस पाइपलाइन स्टेशन नहीं है, तो इसका प्रूफ भी आपको बताएंगे। तो इसमें जो है एक सिर्फ औरैया ही एक गैस स्टेशन है, बाकी जो है तीन वो नहीं है। लेकिन जो आयोग ने अपनी आंसर की जारी करी थी उसमें सिर्फ डी ही ऑप्शन दिया था, तो इसमें करा होगा उसका ए आंसर भी सही होगा, ठीक है। तो इसका हम प्रूफ देख लेते हैं कि प्रूफ किस तरीके से रहा था। तो हम ऑफिशियल गेल की वेबसाइट में हैं, ठीक है। तो इसमें एक लेटर है जो कि आप देख सकते हैं, ये ऑफिशियल लेटर है और उसमें लिखा है एच वी जे, ठीक है, H V, H V J जो गैस प्लांट है, तो इसमें इसका पूरा मैप दिया गया है। उसमें मैप में हम समझेंगे कि कहाँ कहाँ पे जो है आपका दिया है। सिर्फ इसमें आप देख सकते हैं औरैया, ठीक है, तो औरैया जो है आपका गैस स्टेशन है और जो रेस्ट ऑफ द जो ऑप्शंस थे वो सभी सही है। तो जिसने गौना करा होगा उसका वो भी सही है, जिसने ए और बी वो भी सही है, ठीक है। तो इसमें आप लोग देख सकते हैं कि सभी ऑप्शंस सही हैं। तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो क्वेश्चन है वो गलत दिया गया है आयोग की तरफ से, क्योंकि एक से ज़्यादा आंसर्स सही होने के कारण आयोग को या तो वो क्वेश्चन को हटाना पड़ेगा या बोनस देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन में भी अपना जो है ऑब्जेक्शन करिएगा, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ मैं आपको TELEGRAM LINK में प्रोवाइड करा दूंगा, तो वहाँ से जाके आप उसको कॉपी करके ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है Kahir catechu is a tree which of the type of forest. तो इसका जो आंसर है आयोग के हिसाब से सी होना चाहिए, लेकिन अभी हम जो है एनसीईआरटी में चेक करेंगे कि इसका जो है सही आंसर क्या रहने वाला है। सो अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी सारे ही क्वेश्चंस, ठीक है, जितने भी ऑप्शंस है वो इनकरेक्ट है। तो आप देख सकते हैं इलेवंथ क्लास की जो एनसीईआरटी इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, तो इसमें आप page number chapter fifth page number 59, तो इसमें आप देख सकते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो होते हैं हमारे, और जो ट्रॉपिकल थोन फॉरेस्ट, ठीक है, थॉन जो कांटे वाले फॉरेस्ट होते हैं, तो वहाँ जो है आपका काहिर पाया जाता है। लेकिन आयोग ने जो आंसर्स दिया है उसमें सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट दिया है, तो वो डिफरेंट होता है, और जो ट्रॉपिकल थोन फॉरेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है, ठीक है। तो आप लोग चेक कर लीजिएगा और इसमें आप लोग जो है ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। तो इसमें लिखा है as per the NCERT Kahir belong to tropical deciduous forest और ट्रॉपिकल थोन फॉरेस्ट, ठीक है, तो which is not present in any option of, मतलब जो क्वेश्चन था उसमें ऑप्शन में अवेलेबल नहीं था। सो इसमें क्लियरली जो है आपको बोनस मिलना चाहिए। तो हमने एक रिसर्च भी देखी है Indian Council of Forest Research and Education, तो देहरादून की ये है, तो इसमें काहिर का जो कटेचू कहा जाता है साइंटिफिक नेम देहरादून में, तो इसमें भी साफ लिखा है कि ये जो है डेसिडियस फॉरेस्ट में आता है, ठीक है। तो आप लोग इसमें भी जो है अपना ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसकी पीडीएफ मैं आपको TELEGRAM LINK में प्रोवाइड करा दूंगा। सो क्वेश्चन नंबर 48 देख लेते हैं, which of the following medieval book is not the source of the history of Uttarakhand. तो इसमें पूछा गया कि मेडिवल जो बुक है source of history of Uttarakhand नहीं है, ठीक है, नॉट लिखा है। तो इसमें जो आयोग के हिसाब से राइट आंसर है वो आपका डी है, ठीक है, बाबरनामा। लेकिन जो हमारे उत्तराखंड का इतिहास है इस बुक में काफ़ी अच्छे से दर्शाया गया है, जैसे कि देहरादून के बारे में, गंगा के बारे में काफ़ी चीज़ें बताई गई हैं। तो वो हम देखते हैं कि क्या-क्या जो है बाबरनामा में लिखा गया है। सोर्स देख लेते हैं आप बाबरनामा इन इंग्लिश, तो इसमें साफ लिखा है कि उत्तराखंड के बारे में काफ़ी अच्छे से दर्शाया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मल्टीपल, ठीक है, multiple reference specific to Doon and river Ganga in the original Turki text Baburnama, ठीक है। तो इसमें साफ साफ लिखा है उत्तराखंड के बारे में, देहरादून के बारे में, तो आप देख सकते हैं दून वैली, ठीक है, दून वैली के बारे में। तो ये बुक का जो प्रेफरेंस दे सकते हैं आप, ठीक है। Baburnama has mentioned Baburnama that finest running water in India Hindustan is that in Doon, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे एक और रेफरेंस है National Ganga River Basin Authority, ठीक है, Ministry of Environmental Forest and Climate Change. तो इसमें आप देख सकते हैं water hogging is the Hindustan river said by Babur and his Baburnama. आप पीडीएफ देख सकते हैं। और लास्ट में जो कंक्लूजन निकल के आया, Baburnama form part of the historical geography of Uttarakhand as it talk about mountains, rivers, content of Dehradun rivers like Ganga. तो सीधा सीधा इस क्वेश्चन में जो है बोनस मिलना चाहिए, जो आयोग ने बाबरनामा ऑप्शन बताया था वो गलत होगा, ठीक है। तो आप लोग इस क्वेश्चन में भी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। सो क्वेश्चन नंबर 139 देख लेते हैं, the sperm use for the artificial insemination of cattle are store in, ठीक है। तो आयोग के हिसाब से जो इसका सही आंसर होना चाहिए वो लिक्विड नाइट्रोजन है, लेकिन ड्राई आइस भी जो है इसका राइट आंसर हो सकता है, ठीक है। तो इसका भी प्रूफ आपको बताते हैं कि ड्राई आइस क्यों होना चाहिए, ठीक है। तो दोनों में आप जो है स्टोर कर सकते हैं, ठीक है, स्पर्म को।
आर्टिफिशियली, ठीक है। तो लिक्विड नाइट्रोजन भी होना चाहिए और ड्राई आइस भी हो सकता है, ठीक है। तो दोनों आंसर जो हैं इसके ऑप्शंस आपके करेक्ट हैं। सो प्रूफ देखें तो ये प्रूफ आपको मिला है विकासपीडिया, ये जो है गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ministry of communication information technology, ठीक है। तो ये वेबसाइट आप देख सकते हैं, ये गवर्नमेंट की ही वेबसाइट है। तो इसमें साफ लिखा है टू मेथड से आप जो है स्टोर कर सकते हैं सीमन को, ड्राई आइस और लिक्विड नाइट्रोजन, ठीक है। तो आप इसमें क्लियरली पढ़ सकते हैं, ये आप आर्टिकल आप विकासपीडिया में भी देख सकते हैं जो कि गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, मतलब गवर्नमेंट ही इसको रेगुलेट करती है। और frozen semen can be store, ठीक है, प्रॉपर टेम्परेचर मेंटेन, ठीक है। तो ड्राई आइस जो जिसका टेम्परेचर माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहता है और लिक्विड नाइट्रोजन का जो है minus three hundred twenty degree Celsius रहता है, ठीक है। तो ये आपका जो है आंसर सही हो सकता है, दोनों आंसर जो है ऑप्शंस आपके सही होंगे। तो इसमें एक आर्टिकल और है आर्टिफिशियल, जो ये आपका बफेलो बुक करके जो ये बुक है, इसका भी आप देख सकते हैं page number 122, dry ice and alcohol, ठीक है। तो दोनों क्वेश्चंस आपके सही हैं, ड्राई आइस एंड अल्कोहल से आप जो है इसको फ्रीज कर सकते हैं, ठीक है। सो जो कंक्लूजन निकाल निकल के आया है कि विकासपीडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओन प्लेटफॉर्म है, जिसमें कि बताया गया है कि ड्राई आइस से भी जो है आप एक मेथड है और लिक्विड नाइट्रोजन तो पहले से ही था ही। तो आप लोग अगर आपने ऑप्शन ए करा है वो भी सही होगा, ऑप्शन बी करा है वो भी सही है, तो आप लोग इस क्वेश्चन में भी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ओरिजिन मिलेगा, ठीक है। तो इसमें आपको tourist heritage of Uttarakhand, Yamunotri, source of river Yamuna, it has western most sign in the, ठीक है, गढ़वाल हिमालयाज। तो ये इसका जो है राइट आंसर रहने वाला है। Bandarpunch, source of river Yamuna in the extents of south distance within the Govind national park. Proof of satellite image are below. तो सैटेलाइट इमेजेस भी आप देख सकते हैं, जिसमें कि देख सकते हैं गोविंद पशु विहार, जिसका जो ओरिजिन है वो आपका यमुना से हुआ है। तो आप इसको जो है कंसिडर कर सकते हैं और इसमें ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो एक और वेबसाइट है ministry of environment forest and climate, तो इसमें भी आप देख सकते हैं बंदरपूंछ जो आपकी है यमुना रिवर में से है जो इसका ओरिजिन हुआ है। तो ये सभी क्वेश्चंस में जो है आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। सो आई होप आप सभी लोगों ने सारे प्रूफ देख लिए होंगे हर एक क्वेश्चन के, ठीक है। तो इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाई थी, उसमें भी काफ़ी क्वेश्चंस हमने कंसिडर करे थे और ये भी वीडियो है, ठीक है। तो इसमें चार पाँच क्वेश्चन लिए थे हमने, इससे पहले हमने पाँच छः क्वेश्चन लिए थे, मतलब total around ten to twelve question हो चुके हैं हमारे पास जो कि ऑब्जेक्शन के लिए हैं, ठीक है। तो अभी आयोग पे डिपेंड करता है कि वो किन किन क्वेश्चनों पे बोनस देता है, वो उसकी जिम्मेदारी है। हमारा काम था कि ऑब्जेक्शन करना, ठीक है। तो हमने जो रेफरेंस लिया है वो एनसीईआरटी का लिया है और जितने भी ऑथराइज्ड उत्तराखंड की और जो गवर्नमेंट की बुक्स हैं उनका लिया है। तो आप लोग चैनल पर बने रहिए। आपको अगर ये डाटा चाहिए तो Uksssc करके, ठीक है, UKPSC ऑब्जेक्शन करके टेलीग्राम में आपको एक लिंक मिलेगा, तो यहाँ पे आप जाके इस पर ज्वाइन होइए। हंड्रेड मेंबर्स इसमें ऑलरेडी ज्वाइन है और इन सभी लोगों ने जो है ऑब्जेक्शन कर लिया है। तो आप लोग ज्वाइन होइए Ukpsc में और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।